अखिल भारतीय माहेश्वरी महिला मंडल के तत्वाधान में आयोजित वर्चुअल एक्सपो सखी 2021 के मैं विधिवत उद्घाटन की घोषणा करता हूं। अखिल भारतीय माहेश्वरी महिला मंडल के तत्वाधान में आयोजित वर्चुअल एक्सपो सखी 2021 मैं आप सबका अभिनंदन करता हूं, स्वागत करता हूं। एक प्रगतिशील सामाजिक रूप से संस्था जो समाज में व्यापक परिवर्तन का काम कर रही है, महिलाओं को आत्मनिर्भर सशक्ति करने का काम कर रही है, उसके लिए मैं श्रीमती आशा माहेश्वरी और सभी पदाधिकारियों को बहुत बहुत साधुवाद देता हूं, बधाई देता हूं। ये प्रतिष्ठित संस्था लंबे समय से अनवरत महिलाओं से जुड़े मुद्दों पर काम करके एक व्यापक उन्होंने अपना दायरा बढ़ाया है। महिला अधिकार, उत्थान, सुरक्षा, सशक्तिकरण को आधार बनाकर संस्था ने एक समिति का गठन किया जिसने एक आयोजन की संकल्पना की और संकल्पना इस समय वर्तमान समय में की, वर्तमान समय की परिस्थितियों के अनुसार की। आज वर्तमान में जिस तरीके से कोरोना देश के अंदर संकट की स्थिति है, जो विकराल रूप ले रहा है, उस विकराल रूप को देखते हुए हमें वर्चुअल माध्यम से नई कार्य योजना बनाने की आवश्यकता है और आपने उस वर्चुअल माध्यम से उस कार्य योजना को बनाने का काम किया और आपने अपनी गतिविधियों को सारे विश्व के अंदर कोरोना के संकट भी आपकी गतिविधियां कैसी चलती रहे, आपकी आर्थिक सामाजिक गतिविधियां लगातार काम करती रहे, महिलाओं में आप अपने व्यापक अधिकारों के साथ, व्यापक सुरक्षा के साथ किस तरीके से उनको सशक्तिकरण कर सकते हैं, इसके लिए एक व्यापक प्रयास किया। आपने अपने जीवन में कहा, रुकना नहीं, चलना है। जीवन किसी भी परिस्थिति में हो, किसी भी मुश्किल हो, किसी भी कठिनाई हो, उस कठिनाई और मुश्किल की परिस्थिति में भी काम करना है। और ये शक्ति होती है महिलाओं के अंदर, क्योंकि महिलाएं हमेशा विपदा, आपदा, संकट की परिस्थितियों से जूझती रहती है और जूझते जूझते वो इतनी मजबूत हो जाती है कि जो भी टास्क उसको मिलता है उस टास्क को वो मजबूती से करती है, सशक्त करती है और परिणाम लाने की काम करती है। और इसीलिए आज समयानुकाल आपने अपनी परिस्थिति में बदलाव किया, आवश्यकता अनुसार किस तरीके से इस परिस्थिति के अंदर भी आप वर्चुअल के माध्यम से एक नई दिशा दे सकें, इसलिए काम किया। भारत के प्रधानमंत्री जी के सपनों को आपने पूरा करने का काम किया कि हमें आत्मनिर्भर भारत बनाना है। और आत्मनिर्भर भारत बनाना होगा तो देश के सभी क्षेत्रों के अंदर अलग-अलग छोटे गांव से लेके बड़े शहर तक महिलाओं द्वारा बनाए गए प्रोडक्ट, महिलाओं द्वारा कलाकृति के माध्यम से, अपनी कला के माध्यम से उनके हुनर को, उनके काम को संपूर्ण देश में नहीं पूरे विश्व के अंदर वर्चुअल माध्यम से दिखा सकें। और आपने अभी एक्सपो को मैंने देखा है, आपने किस तरीके से इस एक्सपो के अंदर वर्चुअल माध्यम से प्रोडक्ट बनाने वाली महिलाएं प्रोडक्ट बेच सके और प्रोडक्ट को खरीदने के लिए भी महिलाओं को आपने एक नया बाजार दिया, क्योंकि प्रोडक्ट को बनाना तो बहुत आसान हो सकता है, कठिन भी हो सकता है, लेकिन उन प्रोडक्टों को एक प्लेटफॉर्म देने की आवश्यकता है। आज इसी दिशा के अंदर काम करने की आवश्यकता है, क्योंकि भारत का हुनर, भारत की कला, भारत की संस्कृति, भारत की महिलाओं के काम दुनिया के अंदर जाने जाते हैं, लेकिन उनको अभी भी प्लेटफॉर्म नहीं मिला है। आपने एक वर्चुअल प्लेटफॉर्म की शुरुआत की है ताकि इस वर्चुअल प्लेटफॉर्म से आप इंटरनेशनल स्तर पर आपके प्रोडक्टों को दिखा सकें। और जो महिलाएं गांव में बैठी है, छोटे कस्बे में बैठी है, उनमें हुनर तो है, वह प्रोडक्ट भी अच्छा बनाती है, लेकिन उनके लिए बाजार नहीं है, तो बाजार देने का आपने काम किया। तो आपने एक आत्मनिर्भर भारत के साथ आत्मनिर्भर महिलाओं को बनाने का काम किया। जब आत्मनिर्भर महिलाएं बन जाएगी, आत्मनिर्भर भारत महिलाएं बन जाएगी, तो भारत अपना आप आत्मनिर्भर बन जाएगा और महिलाएं आत्मनिर्भर होने के बाद भारत सशक्त होगा, मजबूत होगा। इसीलिए महिलाएं जिस क्षेत्र में जो ठान लेती है वह करके मानती है। ये हमने महिलाओं के कई स्वरूपों को देखा है और आप सब जिस समर्पित भाव से यहाँ काम कर रहे हैं, चुनौती मानकर काम कर रहे हैं, क्योंकि माहेश्वरी समाज आज़ादी के पहले भी, आज़ादी के बाद भी इस देश के अंदर चाहे सामाजिक हो चाहे आर्थिक हो, एक व्यापक परिवर्तन करने का काम किया। माहेश्वरी समाज ने आज़ादी के पहले भी देश के अंदर उद्योग व्यापार करके लोगों को रोजगार देने का काम किया। सामाजिक रूप से चाहे कहीं धर्मशाला बनानी हो तो धर्मशाला बनाए, भूखे को हो तो अन्न भंडार बनाए, उनके चिकित्सालय, जब सरकार चिकित्सालय नहीं बना सकती थी, माहेश्वरी समाज ने चिकित्सालय बनाए। बच्चों को शिक्षा के शिक्षा केंद्र नहीं हुआ करते थे, मंदिर नहीं हुआ करते थे, माहेश्वरी समाज ने शिक्षा के मंदिर बनाए, हाई क्लास शिक्षा के बनाए, टेक्निकल एजुकेशन के बनाए, मेडिकल के बनाए। इस तरीके से तमाम क्षेत्रों के अंदर आप चले जाएं, एक सौ परिवार भी, पचास परिवार भी किसी कस्बे में रहते हैं तो उनकी सामाजिक सेवा के कारण, समाज के समर्पण के कारण उनकी प्रतिष्ठा है। और ये प्रतिष्ठा हमारे पूर्वजों ने बनाई है। केवल जाति समाज के आधार पर लोगों को सम्मान नहीं मिलता, क्योंकि अब परिस्थितियां परिवर्तन हो गई है। समाज को सम्मान मिलता है उस संस्कार के माध्यम से, समाज के प्रति काम करने के, समाज के प्रति समर्पण सेवा के काम। कोविड काल में मैंने देखा किस तरीके से माहेश्वरी समाज में अपने आप कोविड के अंदर किसी व्यक्ति को परेशानी ना हो इसकी चिंता करी, अपने परिवार का कमाया धन समाज को समर्पित करने का काम किया। और इसीलिए माहेश्वरी समाज की महिलाएं भी इसी दिशा के अंदर काम कर रही है कि केवल माहेश्वरी समाज की महिलाएं नहीं, तमाम महिलाओं के प्रोडक्ट को एक नया बाजार देने का काम किया। और मैं सोच सकता हूं ये बाजार आपने राष्ट्रीय स्तर पर दिया, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बाजार दिया। आज वर्चुअल माध्यम से कई देश की महिलाएं यहां से जुड़ी हुई है, अभी समाज की जुड़ी होगी, आने वाले समय के अंदर देश की तमाम महिलाएं जुड़ेगी और धीरे-धीरे आपका एक platform, virtual platform, online platform देश के अंदर महिलाओं को प्रोडक्ट बनाकर उनको प्लेटफॉर्म देने का काम किया करेगा। निश्चित रूप से मैं इसके लिए आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं कर देता हूं। विशेष रूप से क्योंकि अध्यक्ष के नेतृत्व में काम होता है, अध्यक्ष हमारे कोटा की हैं और लगातार वो सामाजिक गतिविधियों के अंदर लगातार लगी रहती है और कोशिश करती रहती है कि सामाजिक कार्यक्रम के माध्यम से मैं कैसे समाज को दे सकती हूँ, और उसके लिए उनकी, उनको अध्यक्ष के साथ पूरी टीम, पूरी टीम के बिना कोई काम नहीं होता।
टीम का नेतृत्व करने वाला सही दिशा की ओर नेतृत्व दे और पूरी टीम को साथ लेकर चले। और आज धीरे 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 माहेश्वरी महिला मंडल ने एक व्यापक बड़ा दायरा खड़ा किया है, देश भर की महिलाओं को जोड़ा है, इंटरनेशनल स्तर पर काम करने वाली महिलाओं को जोड़ा है। मैं सभी टीम को बहुत बहुत साधुवाद देता हूं, बधाई देता हूं। और मैं ये प्लेटफॉर्म खड़ा किया आपने, इसको और कैसे बढ़ा सकते हैं इसकी बैठकर अपन कार्य योजना बनाएंगे ताकि हम नेशनल इंटरनेशनल स्तर पर इस सखी कार्यक्रम को केवल एक दिन का मेला नहीं, इसको लगातार हम वर्चुअल वर्चुअल के माध्यम से ऑनलाइन और ऑनलाइन प्रोडक्ट को बेचना और ऑनलाइन प्रोडक्ट को बाजार देने के काम को नियमित करने का काम करेंगे ताकि एक नई दिशा दे सकें। आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। जय महेश।